आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स दो चीज़ डेफिनेटली या दो में से ही एक या दोनों चीज़ फेस कर रहे हैं। वो क्या है, मेरे कॉलेज में प्लेसमेंट नहीं है, या फिर थोड़ा बहुत प्लेसमेंट होता है, दिखाते हैं वेबसाइट पर कुछ, बट रियलिटी कुछ और है। आप वहाँ जाके पता लगता है आपको, because आप क्यूरियस होते हैं, बहुत से मूवीज़ देखे होते हैं तो, या फिर यूट्यूब वीडियोज़ देखे होते हैं, मोटिवेटेड होते हैं कि मैं पढ़ने गया हूँ, खूब पढ़ाई करूँगा तब आके, और उधर जाके पता लगता है भाई यहाँ कुछ नहीं मिलता है, अपने आप ही सब कुछ करना पड़ेगा, है ना। और बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, too many students, most probably आपने कंप्यूटर साइंस ब्रांच लिया होगा तो आपने देखा होगा मेरे बैच में ही 5-6 हज़ार, 3 हज़ार, 4 हज़ार बच्चे हैं, तो क्या करूँगा। ये चीज़ मैं कवर करने वाला हूँ। प्लस मैं आपको बताने वाला हूँ what to target, government job और प्लेसमेंट, या फिर ऑन कैंपस या ऑफ कैंपस, ये चीज़ पर हम बातें करेंगे। तो मेरा जो वीडियो है ये डेडिकेटेड है फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर, कुछ हद तक थर्ड ईयर के बच्चों के लिए। तो डेफिनेटली आप अगर इस कैटेगरी में हैं तो आपके लिए वीडियो है, तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब ज़रूर करना। बड़ा काम का वीडियो होने वाला है और काम का चैनल भी है। और एक बात है, फ्री है बिल्कुल, वो क्या है, हमारे Telegram Channel, उसको ज्वाइन कर लेना। उसमें मैं बहुत सारे फ्री कंटेंट और बहुत सारे ऑफर्स के अपडेट देता रहता हूँ। तो यहाँ पर आ जाइए। सबसे पहले अपन बात करें किस बारे में, जो सबसे पहला फर्स्ट क्या चीज़ है इसके बारे में बात करते हैं कि सर मेरे कॉलेज में प्लेसमेंट नहीं होता है तो मैं क्या करूं सर, क्या मैं ऑफ कैंपस प्लेसमेंट के बारे में सोचूं? ऐसा आप सोच सकते हैं। तो अगर आप कंप्यूटर साइंस रिलेटेड ब्रांच से हैं तो ऑफ कैंपस प्लेसमेंट लेना थोड़ा सा इजी है, थोड़ा इजी है, ईजियर बोलूँगा सही रहेगा, little easier than other branches. Other branches मतलब क्या हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन भी आता है, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल, इनमें इजी भी है, थोड़ा अच्छा पैकेज भी आप ले सकते हैं अगर आप प्रॉपर प्लान करोगे तो, और उस प्लान के अकॉर्डिंग आप काम करेंगे तो ऐसा हो सकता है, इतना डिफिकल्ट नहीं है। चलिए ये बात समझ में आ गया आपको मैंने क्या बोला, कैसे करना है मैं बताऊंगा। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं सर मेरे कॉलेज में, और क्या होगा सर, एक कंपनी आएगी, 20 बच्चे लेगी, 5000 बच्चे पढ़ते हैं, तो सच बताऊं ये सारे बच्चे एलिजिबल नहीं होंगे उस कंपनी में बैठने के लिए, कंपनी के प्लेसमेंट में बैठने के लिए। कंपनी वाला आएगा, उसको पहले प्रोफाइल दे देंगे आपके जो टीपीयू के क्लरिकल पर्सन होते हैं कि इतने सारे इतने बच्चे हैं हमारे पास, इस परसेंटेज के बच्चे हैं और इनका इतना परसेंटेज 10th में था, 12th में था, अभी ये सब है, डेटा दे देगा। तो क्या बोलेगा, 5000 बच्चे थोड़ा ना उसके पास इतना टाइम है, वो क्रीम क्रीम बच्चों को लेने की कोशिश करेगा। तो 5000 में से वो ऐसा क्राइटेरिया सेट करेगा कि 500 बच्चे ही बचें। अगर उसको 100 बच्चे लेना है। अगर उसको लेना ही है 20 बच्चा, तो ऐसा क्राइटेरिया वो सेट करेगा, उसके पास 150-200 बच्चे हैं, मतलब 5000 में सिर्फ 200 बच्चे ही एलिजिबल हों, ऐसे वो क्राइटेरिया फिक्स करेगा। आप बोलेंगे सर क्या ऐसा क्राइटेरिया हो सकता है? परसेंटेज। वो बोलेगा 10th में 85%, 12th में 85%, बीटेक में 85%। अभी तक मैंने जो सुना है, जो मेरे बच्चों ने मुझे बताया है, 80% तक थ्रू आउट कंपनी ने मांगा है और सिर्फ वहाँ पर 1000-1500 बच्चे थे, कितना एलिजिबल बच्चे रह गए 150 के आसपास। कंपनी ने कितना हायर करा, मेरे को इतना रिकॉल कर पा रहा हूँ, 15 बच्चों को हायर करा। कहानी समझ पा रहे हो? तो उस केस में आप देखो क्या आप एलिजिबल हो जाते हो इस कंडीशन में, आपका परसेंटेज क्या है 10th में, 12th में। अच्छा, आपको किसी ने बताया कि परसेंटेज मैटर नहीं करता है, तो आपको थोड़ा झूठ बताया उसने, मैटर करता है यार, उधर JEE का फॉर्म भी भरे होंगे, उसमें क्या लिखा था, IIT में एडमिशन का, NIT में एडमिशन का कितना परसेंटेज लिखा था ना। परसेंटेज मैटर करता है, लेकिन उसका एक कंडीशन है। कहाँ मैटर करता है? एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में मैटर करता है। आफ्टर that क्या मैटर करता है मेरे दोस्त? Once you will enter into the interviewer room, there what you have, that matters a lot. Once after looking at the percentage, maybe interviewer will be impressed initially, but if you don't have proper skill, working skill, once again like other students will be rejected in that particular interview. So skill तो चाहिए, परसेंटेज बस गेटवे है उस रूम तक पहुंचने का, ये डिफरेंस है। सो दोनों चीज़ चाहिए आपको काफ़ी अच्छा करने के लिए। वेल, बहुत सारे केसेस में ऐसा देखा गया है कि परसेंटेज कम है, अच्छा कर रहा है, लेकिन उसको क्यों आने दो, नोबडी क्यों आने दो, पहले ही परसेंटेज अच्छा कर लो। तो आप देखो क्या एलिजिबल हो पाओगे उस केसेस में, तो भाई ठीक है, अदरवाइज आप भी इसमें प्रिपरेशन चालू करना। क्या स्टेप है मैं आपको बता दूंगा, टेंशन मत लीजिए। सो पहले अपन बात करते हैं सर फोकस कहाँ करें, सरकारी नौकरी या फिर प्राइवेट जॉब, या फिर जो मैं प्लेसमेंट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए ये आपका पर्सनल चॉइस है, मैं आपको बताऊंगा प्रोज एंड कॉन्स दोनों का, फिर आप देखना आपके लिए अच्छा क्या है। मेरे को जितना भी डेटा मेरे को मिला है अब तक बाकी बहुत सारे दोस्तों से, मैं सारा डेटा आपके साथ शेयर करूंगा, प्रोज भी कॉन्स भी, दोनों प्रोफाइल का। तो सबसे पहले प्रोज की बात करते हैं। प्रोज मतलब क्या, एडवांटेजेस, ठीक है, और कॉन्स की बात करेंगे फिर मतलब क्या, मतलब गड़बड़ वाली बात है, डिसएडवांटेज बात कर सकते, बोल सकते हो आप। सो गवर्नमेंट जॉब का प्रो क्या है?
बिगेस्ट प्रो जो है गवर्नमेंट जॉब का वो है स्टेबिलिटी और कंटिन्यूअस ग्रोथ। एक तो हर साल ग्रोथ मिलता है, डीए में ग्रोथ, और एक स्केल चेंज होता है आफ्टर 10 इयर्स, और एक है सारे में नहीं, लेकिन गवर्नमेंट जॉब में कैटेगरी है, तीन कैटेगरी आता है मेनली। एक आता है सेंट्रल गवर्नमेंट, एक आता है स्टेट गवर्नमेंट, एक आता है पीएसयूज। पीएसयूज गवर्नमेंट जॉब पूरा 100% नहीं है, गवर्नमेंट जॉब जैसा है, एक बार जॉब मिल गया आपको, जब तक कंपनी है आपका जॉब रहेगा, ये सच बात है। बट सरकारी नौकरी नहीं है मेरे दोस्त, सरकारी नौकरी जैसा है। So please try to understand difference between these two, okay. So यहाँ पर हमारे पास क्या है, बात समझ में आ रहा है, स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट और पीएसयूज। सो यहाँ पर बहुत सारे बच्चे ना पीएसयूज के बारे में जानते हैं बहुत अच्छा। तो आप जैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ बहुत सारे ब्रांचेस के लिए, सारे ब्रांचेस के लिए, तो कौन से ब्रांच से बिलोंग करते हो, कौन से कंपनी के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, राइट, और उस कंपनी का क्या वर्क प्रोफाइल है, ये जानने के बाद उस कंपनी के जॉब के लिए प्रिपरेशन करना। अदरवाइज आपको लगेगा मैं कहीं फंस गया हूँ। अच्छा, ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? Because बहुत सारे बच्चों ने मेरे साथ कंसल्ट किया है one to one after getting job in different types of companies, और maybe central government, maybe in state government, maybe in PSUs, बहुत सारे वेरियस लोगों से मेरे पास कांटेक्ट किए हैं। तो PSUs job का कुछ डिसएडवांटेज मैंने बताया। एक तो हो गया टाइम, ये हो गया जॉब लोकेशन, एक हो गया आपका एनवायरनमेंट, एक हो गया आपका सेफ्टी। बहुत सी चीज़ें लोगों ने मेरे को बताया। वेल, एक्सपीरियंस जो है सबका अलग होता है। एक काम में एक बंदे को बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है, दूसरे बंदा एंजॉय कर सकता है। तो इसीलिए आप खुद देखना उसका वर्क प्रोफाइल क्या है, कांटेक्ट करिए किसी से, कोई कांटेक्ट निकालिए और पता करिए। वेल, अगर आप चाहते हैं प्रॉपर आपके फ्यूचर के बारे में जानना कि मैं क्या करूं अपने लाइफ में, what is best for you based on the situation, positive things, negative things, opportunities you have, I will tell you what is best for you. After getting input from you and after discussing with you one to one, I will tell you what you should do, which path you should choose, and what is the percentage of getting success in that path.
Right? I will tell you, you will get the clarity. तो इसके लिए आप मेरा 1-to-1 session ले सकते हैं, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और आपके ईज़ के लिए मैं इसका लिंक इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में भी पिन कर दूंगा। चलिए यहाँ से और आगे बढ़ते हैं। ये कहानी आपको समझ में आ गया। वैसे ही मेरे को कोई पूछता है सर बढ़िया कौन सा नौकरी है, तो मैं बताऊं सेंट्रल गवर्नमेंट का नौकरी बेटर होता है अगर आप ले पाते हैं तो, अगर आप क्रैक कर पाते हैं तो बढ़िया होता है। से हो गया आपका PS, मैं जो बता रहा था आपका गवर्नमेंट जॉब का क्या फ़ायदा है आपको बता रहा था। ये दो बहुत बड़े फ़ायदे मेरे को मिलते हैं। और एक है आपका प्रेशर नहीं रहता है कि भाई मेरा जॉब नहीं जाएगा, मेरा सैलरी आता रहेगा टाइम पे, मोस्ट ऑफ the time. और एक सोसाइटी में भी पॉजिटिव आपको क्या मिलता है, नज़र से लोग देखते हैं कि भाई सरकारी नौकरी मिला है, ये पॉजिटिव है, मोटिवेटेड फील कर रहे हैं। नेगेटिव बताऊंगा भाई, देखो मेरा काम है आपको सच बताना, ना कि आपको मीठी मीठी बातें बोल के कहीं आपको फंसने के लिए छोड़ देना, मेरा काम नहीं है। मैं एक टीचर हूँ तो मेरा काम आपको सच बताना, उससे आपको थोड़ा बहुत डीमोटिवेटेड आप फील कर सकते हैं, नो डाउट, बट उतना डीमोटिवेशन अच्छा है अच्छे फ्यूचर के लिए, ताकि आप पहले ही संभल जाओ। फॉर एग्जाम्पल कोई मान लो सिगरेट पीता है, अब उसका फेफड़ा तो ख़राब होगा, मैं बोल दिया मतलब थोड़ा ना उसको डिमोटिवेट कर रहा हूँ, उसको सच बता रहा हूँ, समझ रहे हो। अच्छा, प्लेसमेंट मतलब प्राइवेट जॉब का प्रोज मेरे को क्या दिखता है, स्टेबिलिटी नहीं, प्रोज नहीं है। अगर आप डायनामिक है तो आप डिफरेंट डिफरेंट वेरियस जगह पर आपके मर्जी के हिसाब से कंपनी में जॉब कर सकते हो, आपके मर्जी के हिसाब से। हाँ, स्किल तो चाहिए भाई, बिना स्किल कहाँ कुछ मिलता है, but based on your will you can change the place, you can change the company, you can change your job profile if you have proper skill set. Then my dear you can have this option first. Second, काफ़ी अच्छा ग्रोथ है, ऐसा नहीं 10 साल में ही आपको एक अच्छा ग्रोथ मिलेगा, बाकी थोड़े थोड़े मिलेंगे, ऐसा नहीं है। You can get even 100% increment in very next year और विद इन 2-3 years और within 10 years you can get 500% salary what you used to get in your starting time of your job, or maybe what salary you got in your first job, right? So that can very much happen, and that happened with many of my students, many of my colleagues. I know a few colleagues, they have started with 5K only per month. Well, I'm not talking about after 2020, I'm talking about 2007, 8, 12, And now they are earning more than 2 lakhs per month. I know few of them are doing it. I know one person was getting in 2000, he was getting 2000 rupees, around 2000 rupees per month. So last time when I talked to that person, he was getting 3.5 lakhs per month. In government job, it is not that possible. Those started, let me tell you example for the case of government job also. Those started in 2004 with 5K. Now they are earning around 95 to 100K. That means 1 lakh rupees they are earning now. ये है, समझ रहे हैं, 5,000 रुपया पर मंथ था, अभी 1 लाख कमा रहा है। सेम टाइम में देखा, अच्छा ऐसा नहीं सब कर पाते हैं प्राइवेट जॉब में, गवर्नमेंट जॉब में फिक्स है, सारे कमा रहे हैं। तो प्राइवेट जॉब उसके लिए डेफिनेटली अच्छा, बहुत अच्छा है जो डायनामिक है। अब जरा सोचो, सरकारी नौकरी कौन निकालता है? जो इंटेलिजेंट होते हैं ओबियसली, जो मेहनत करते हैं ओबियसली। तो जो प्राइवेट जॉब वाला, अगर प्राइवेट जॉब में कोई डायनामिक बंदा आ जाए तो बहुत ज़्यादा अच्छा पैसे कमा सकता है, उसका कोई लिमिट नहीं है। आप ही बोलोगे सर स्टेबिलिटी का रिस्क, हाँ थोड़ा रिस्क है, बट इतना पैसे कमाओगे उसको इन्वेस्ट कर दो। एक एग्जाम्पल दूंगा, ध्यान सुनना। आप मान लो एक ना शेर हो, लायन, आपको मैं कहीं बोल दूं भाई तेरे को यहीं काम करना है, चिड़ियाघर में रख दूं, भाई खाना दूंगा, तेरा काम है घूमना, शिकार करना नहीं। एग्जाम्पल हो सकता है किसी के लिए ख़राब लगे, बट ये मैं फील करता हूँ पर्सनली कि भाई मेरे को एक अपॉर्चुनिटी मिला है, मैं बंद के रहना नहीं चाहता हूँ। मेरे मर्जी के अकॉर्डिंग मैं जॉब प्रोफाइल में चेंज करूँगा, मेरे मर्जी के अकॉर्डिंग मैं अपना स्टेट में रुकूँगा, मेरे मर्जी के अकॉर्डिंग अपना किसी शहर में जाऊँगा, मेरे मर्जी के अकॉर्डिंग मैं अपना काम करूँगा most of the time. But private company कुछ पॉलिसीज, टर्म्स एंड कंडीशन होते हैं डेफिनेटली, बट कुछ फ्रीडम आपको मिलता है। You have the freedom to quit the job whenever you want, whenever you need, basically ये रहता है। तो फाइनेंस का प्लान अगर सही कर ले कोई तो प्राइवेट जॉब इस मामले में बहुत अच्छा है। नेगेटिव बातें करते हैं, मतलब कॉन्स क्या है, दोनों कॉन्स डेफिनेटली है। सो जो सरकारी का मेन कॉन मेरे को दिखता है, इंसान जॉब क्रैक करने के बाद अलग मोड में चल जाता है, मतलब वो डायनामिक जो उसका एबिलिटी था वो कहीं ना कहीं खो जाता है। मैं देखता हूँ 90% केसेस में मैंने देखा है, जो मैंने फील किया है, मेरे जो स्टूडेंट को जॉब लगा है, मेरे जो दोस्तों को जॉब लगा है सरकारी में, मेरे को लगता था वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा डायनामिक थे when they were working in private sector then now, because maybe some other reason behind it, but एक सबसे बड़ा, एक बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है वो सरकारी नौकरी कर रहे हैं तो एक माइंडसेट में चेंज आ गया, ये पॉसिबल है। तो इससे वो लोग का नुकसान क्या है? नुकसान है, वो सिर्फ जॉब में चेंज नहीं आता है, वो अपने फैमिली के लिए भी चेंज आ जाता है, तो उधर प्रॉब्लम क्रिएट होता है। सारे के साथ नहीं होता है, बट मैंने देखा है 80 to 90% cases में ऐसा मैंने देखा, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ इससे कॉन्स में। और एक कॉन क्या है उसके प्रोज में ही है कि भाई ग्रोथ फिक्स होगा, मोस्ट ऑफ the jobs में सरकारी में ग्रोथ फिक्स्ड होगा। आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं तब भी आपको वही ग्रोथ मिलेगा, नहीं कर रहे हो तब भी वही ग्रोथ मिलेगा। सारे में नहीं, बट 95% 98% गवर्नमेंट जॉब्स में बोलूँगा ऐसा ही होता है। तो ये कौन है जो बंदा बहुत ज़्यादा मेहनत करता है तो बोलेगा यार वो काम नहीं करता है, थोड़ा बहुत काम करता है, या फिर जितना चाहिए उतना ही बस करता है, ऊपर कुछ नहीं करता। मैं इतना काम करता हूँ, मेरा ग्रोथ नहीं हो पा रहा है, उसका ग्रोथ, मेरा ग्रोथ, मैं भी वही वो भी वही। तो फिर इंसान जो मेहनत कर रहा है ना वो कहीं ना कहीं सेल्फ डाउट करने लगता है। ये थोड़ा सा मुझे कौन लगता है। अब सरकारी नौकरी में मैं आपको बता दिया मेरे हिसाब से कौन क्या है। प्लेस प्राइवेट जॉब में मेरे को कौन क्या लगता है मैं आपको बता देता हूँ। एक टाइम आता है ना जब आप बहुत डायनामिक हो नहीं सकते। टाइम क्या है? 40, 45, 50 साल उम्र के बाद, स्पेशली आफ्टर 40। तो आफ्टर 40 इयर्स के बाद बहुत सारे लोग ना बिजी हो जाते हैं, और सारे लोग बिजी होते हैं, फैमिली में बच्चे होते हैं, पापा मम्मी बूढ़े बहुत हो जाते हैं, उनको देखभाल करना होता है, फैमिली को देखना होता है, तो इतना ज़्यादा वो डायनामिक रह नहीं पाते चाह के भी। तो उस केस में कुछ सेक्टर में, खासकर IT sector में जॉब जाने का डर लगा रहता है, because वो अपने आप को उतना अच्छा अपग्रेड कर नहीं पाते हैं। ये IT sector में काफ़ी अच्छा हो, मतलब काफ़ी ज़्यादा मैंने सुना है कि जॉब चला गया, कंपनी ने उसे रखा नहीं। कंपनी वालों का क्या तर्क है कि भैया आप ओवर पैसे आपको हम दे रहे हैं जितना, और ये जो आप काम कर रहे हैं ये हम 30% 40% पैसा देके किसी एक बंदे से करवा सकते हैं, आपसे क्यों कराएं फिर। So there people face problem honestly. Now आपको देखना है आपको क्या चूज करना है, that is your choice. कहानी आपको समझ में आ गया। अब देखो ये जो कंडीशन है, no placement, too many students, ये भाई कोई प्रॉब्लम इतना है नहीं।
भीड़ बहुत दिखता है, बट क्या कितने बच्चे अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं आप देखना अपने क्लास में, how many students are studying properly. You will specially in tier 3 college, बताऊं क्या बातें होता है बच्चों के अंदर। तीन तरह के बच्चे होते हैं, एक पास करा दे बाबा, दूसरा टाइम पास, मौज मस्ती, छोरी पटाओ छोरा पटाओ, है ना, मूवीज देखो आजकल मोबाइल पर टाइम पास करो, खोखे पे 2 घंटा बैठ जाओ चाय पीने के चक्कर में, ऐसा चलता है। तीसरा बच्चा ये काफ़ी अच्छा करता है, इवन these students the numbers है इनकी कम है, ठीक है, but these students may be early time में क्या होता है वो थोड़ा स्ट्रगल करते हैं, हो सकता है, but after few years my dear, you will see these students will be at good position in very good company. And one thing is pretty sure, 90% of these students are earning very good money. Those I have seen from last 15 years, I can say, right? So maybe at their early stage of career they are struggling, or maybe they will be struggling, maybe they were struggling, but after some time, anyhow, they got very good position, they started earning very good money, and that can happen because of the effort they have put in engineering in 4 years. That matters. ठीक है, तो यहाँ पर एक बात आपको बताऊंगा, मैंने बोला था कि भाई प्लेसमेंट कैसे मिलेगा अगर हमें ऑफ कैंपस से जाना है। तो देखो ये ऑफ कैंपस वाला कहानी जो है ना, ये सिर्फ IT में काम आता है बहुत अच्छे से, जिसमें आप अच्छा पैकेज एक्सपेक्ट कर सकते हो। अगर आप किसी और ब्रांच से हैं थोड़ा मुश्किल होता है अच्छा पैकेज एक्सपेक्ट करना। जॉब लगेगा वेबसाइट से बहुत कम चांस है, सिर्फ सिर्फ कॉन्टैक्ट से जॉब लगता है, because उन जॉब्स में इनोवेशन इतना कुछ है नहीं बाबा। उधर जाओगे सुपरवाइजर का जॉब का जो रोल मिलेगा उधर देखोगे आपके अंडर क्या कौन से काम कर रहे हैं, ITI वाले, डिप्लोमा वाले, 12th class 12th पास वाले, 12th fail वाले, वो सब काम करेंगे आपके अंडर। और ये बातें जो बोल रहा हूँ आपको डिमोटिवेट करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ ना, मोटिवेट करने के लिए बोल रहा हूँ, ये सच है इसलिए बोल रहा हूँ। मेरे काफ़ी साथी जॉब करते हैं कंपनीज में, बहुत सारे कंपनीज के अंदर जा चुका हूँ, बड़े से बड़ा छोटे से छोटा, मुझे पता है वहाँ कैसे काम होता है, समझ रहे हो। ऐसे कंपनी गया हूँ जहाँ पर पूरा ऑटोमेशन सिस्टम है, और ऐसे कंपनी जहाँ गया हूँ जहाँ पर सब कुछ ढो के ले आते हैं, है ना। सब जाता हूँ यार, मिलता हूँ दोस्तों से भी और देख के आता हूँ, तभी तो आपको बताऊँगा रियलिटी क्या चल रहा है। तभी तो वो मीठी मीठी बातें खाली नहीं बताता हूँ मैं, जो आपको सच है वही बताता हूँ, जो रियलिटी है। सो IT में काम आ सकता है। बाकी में बोलोगे सर क्या करूँ, जो बताया मैंने, कॉन्टैक्ट्स निकालिए या फिर लोकल जो कंसल्टेंसी सर्विसेज हैं उनसे कांटेक्ट करिए। मैक्सिमम फ्रॉड होते हैं बट आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, और कॉन्टैक्ट या फिर वही कंसल्टेंसी से आपको जॉब लगेगा, बट पैसे मत देना। सिर्फ रजिस्ट्रेशन का 500 हज़ार रुपये कोई मांगता है, ठीक है, ऐसा पैसे मत देना कि भाई तेरे को बैक डोर करवा दूंगा, 20,000 सैलरी है, 10,000 तेरे को देना है, ऐसा मत करना। ऐसे पैसे मत देना, डूबने का चांस इधर रहता है और देने का जरूरत नहीं है। अभी पीछे बता रहा हूँ, एक बंदा मेरे को पता लगा, उसने कांटेक्ट करा एक प्राइवेट जॉब में, बोला हम 80,000 देना है, जॉब लगा देंगे, 20,000 सैलरी मिलेगा। नहीं पागल है, क्यों 80,000 देगा भाई, फ्री में तो ना पैसा दे रहा है, ऐसा जॉब नहीं लगता है, मतलब ऐसा पैसा देना नहीं है। फिर उसने पैसा दिया नहीं। ऐसा बहुत केसेस मैंने सुना है। न देना भाई पैसा, do not waste your time, because वो वर्थ नहीं है 80,000 देने का, पैसा देने का वर्थ नहीं है, because आप अगर एलिजिबल हो आपको जॉब मिल जाएगा, पैसे काहे का देगा, 80,000 क्यों देना यार उसको, 80,000 रुपया बताओ। सो ये IT में क्या स्टेप्स आप फॉलो कर सकते हैं। और IT में खास बात क्या है ना, ये नहीं चलता है, ये थोड़ा बहुत चल सकता है, बट अच्छे पोजीशन के लिए स्किल चाहिए, इसलिए IT में चल जाता है। बहुत सारे एग्ज़ाम होते हैं, आप वो एग्ज़ाम को दे सकते हैं, टेस्ट वाला एग्ज़ाम होता है, उसके थ्रू से रिक्रूटमेंट होते हैं, उस तरह दे सकते हैं आप। बट बाहर से भी क्या कर सकते हैं, क्या स्टेप करना है, किसी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में बाबा बन जाओ। मतलब क्या है, बहुत ही खतरनाक नॉलेज डेवलप करिए। अब यहाँ तक सारे बोलते हैं सर कैसे करूँ डेवलप, सिंपल प्रैक्टिस करके। अब प्रैक्टिस कैसे करेंगे, मान लो आपने पाइथन स्टार्ट करा, हेलो वर्ल्ड का आप लिखेंगे, बड़ा सिंपल आता है, I am learning Python. उसके साथ खेलो, दबा दो, हर नया नया टॉपिक पर खेलते रहो, टेस्ट देते रहो, थोड़े से मॉक टेस्ट, क्विज, फिर देखना आपका कैसे बनता है। फिर क्या करिए, ये तो हो गया आपका मास्टर बनने का पहला स्टेप। दूसरा स्टेप क्या करिए, प्रोजेक्ट बनाइए, असाइनमेंट सॉल्व करिए पहले, फिर प्रोजेक्ट्स बनाइए, जितना बना सकते हो उतना अच्छा। उन प्रोजेक्ट्स को शेयर करिए सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर, टेलीग्राम बोल रहा हूँ, लिंक्डइन पर, यूट्यूब पर, इंस्टाग्राम पर। एक प्रोफाइल ही बन जाएगा यूट्यूब पर आपका, थोड़ा बहुत पैसे भी आ जाएंगे जब सब्सक्राइबर थोड़े और व्यूज़ थोड़े अच्छे आ जाएंगे। अच्छा चीज़ शेयर करोगे, व्यूज़ भी आएगा, सब्सक्राइबर भी आएगा और पैसे भी आएंगे, ठीक है। अच्छा, तीसरा चीज़ क्या करना है आपको, इंटर्नशिप लेना। इंटर्नशिप कहाँ मिलेगा भाई, वैसे तो बहुत सारे प्लेटफॉर्म है, लिंक्डइन पर इंटर्नशिप मिल जाएगा आपको, ईजी है लेना। पहले फ्री फ्री इंटर्नशिप देखना कुछ कुछ, और उसके बाद पेड इंटर्नशिप देख लेना आप। इंटर्नशिप कहाँ इजीली मिलेगा? स्टार्टअप कंपनीज में, उनको चाहिए होता है थोड़े सस्ते वाले काम करने वाला, उधर आपको इंटर्नशिप मिल जाएगा। फिर क्या करना आप, ये पेड इंटर्नशिप के लिए बारे में सोचना, फिर इंटर्नशिप मिल जाएगा, फिर जॉब में अप्लाई करना, because working experience आपको आ गया। ये प्रोसेस अगर आपने फॉलो आप करते हैं, अगर if you follow this process my dear, it will take hardly 6 months to get IT job. And if you are studying right now in third year or second year, it is much easier for you because you have the time. That is one of the most you can say the greatest weapon for human, for mankind, right, for anybody. So you have that. So use your time effectively so that you can have better time ahead, right? So that you will not struggle, so that you will not listen to each and every person if you will not get placed, and what words you will listen, you can understand better. I don't tell you what you will get from the other side, from the other people, those usually do not want you to get success. So if you don't want to face such situation, or if you don't want to see those days, start working today. Thank you very much. Like कर दीजिए वीडियो को और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिए। God bless you all. Bye bye.